Achalpur विधानसभा क्षेत्र इन दिनों बड़े ही प्रसिद्ध चर्चा क्षेत्र बना हुआ था। इस विधानसभा क्षेत्र के लिए जहां अचलपुर के भूतपूर्व खासदार नवनीत राणा अपनी हर नजर बनाए हुए रखी हुई थी, वहीं इस अचलपुर विधानसभा क्षेत्र पर पहली बार भारतीय जनता पार्टी का कोई उम्मीदवार प्रवीण तायडे अपनी दावेदारी आजमा रहे थे। इसलिए इस बार भारतीय जनता पार्टी ने भी इस क्षेत्र के कोई कसर नहीं छोड़ी थी तथा खास तौर पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को भी प्रचार के लिए बुलाया था, जिस कारण भारतीय जनता पार्टी ने अचलपुर विधानसभा क्षेत्र की सभी हिंदू मतदाताओं को आह्वान किया था कि हर बूथ पर वोटिंग परसेंटेज बढ़ना ही चाहिए। इसका परिणाम यह हुआ कि अचलपुर विधानसभा क्षेत्र में लगभग 72% मतदान हुआ है। यह अपने आप में एक रिकॉर्ड हो गया, क्योंकि अचलपुर यह एक संवेदनशील इलाका माना जाता है, इसलिए यहाँ पर बड़ी मात्रा में पुलिस प्रशासन तैनात पहले से ही मौजूद था। वही स्थान व्यापक खास तौर पर व्यापारी वर्ग ने तो अपने लगभग सभी प्रतिष्ठान बंद रखे हुए थे तथा हर पल पल की खबर हर एक व्यापारी एक दूसरे से फोन पर या तो फिर आपस में साझा करते हुए नजर आ रहे थे। खास तौर पर शहर में भीड़ को इकट्ठा करने के लिए केवल नाश्ते पानी और पानठेले की दुकान ही खुली हुई नजर आ रही थी, बाकी जगह पर तो मार्केट की दुकान बंद ही नजर आ रही थी, जिसका परिणाम यह हुआ कि काफी मतदाता इस बार सजग नजर आ रहे थे। यहाँ तक कि बुजुर्ग और अपाहिज मतदाता खुद होकर वोट देने के लिए आते हुए दिखे। अब देखने वाली बात यह होगी कि यह जागरूक मतदाता किसी पार्टी की ओर से मतदान करने गए हुए थे और वही मतदाता इस बार अपना नया विधायक चुनने वाले हैं। रुपेश बाजपेयी के साथ पंकज साबू, vidarbha news, Achalpur.